आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Accounting में आपको कैश बुक कैसे लिखना होता है, कैसे बनाना होता है। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education Hub में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे दोनों चैनल को सपोर्ट कीजिए, इस चैनल को और एक और मेरा चैनल है इंग्लिश लैंग्वेज में Suman Education Hub English, इसी चैनल के नीचे मेरा सेकंड वाला चैनल आपको शो होगा, तो प्लीज़ उसको भी सपोर्ट कीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट हैंड साइड पे मैंने कुछ क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में मैंने कैश बुक को प्रिपेयर किया है। आप देखेंगे कैश बुक दो साइड में डिवाइड है, डेबिट एंड क्रेडिट। तो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, यहाँ पे डेट आप देखेंगे, पर्टिकुलर देखेंगे, अमाउंट देखेंगे, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि एंट्री में क्या है और उस एंट्री को आपको कैसे ट्रीट करना है। डेबिट एंड क्रेडिट साइड में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे डेबिट के नीचे डेट, पर्टिकुलर, कैश, बैंक, इसी तरीके से क्रेडिट साइड में भी डेट, पर्टिकुलर, कैश और बैंक का कॉलम शो होगा। सबसे पहला जो एंट्री है वो हम देखेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं ओपनिंग बैलेंस जो है वो टेन थाउजेंड है। तो कैश बुक हम यहाँ पे लिख रहे हैं, तो कैश बुक में जो कैश होता है वो ऑलवेज डेबिट होता है। कैश के अकाउंट में कुछ न कुछ अमाउंट डेबिट साइड में होता है। आपको हमेशा ध्यान देना है कि कैश का जो लेजर है वो कभी भी क्रेडिट में नहीं जाना चाहिए। जब भी क्रेडिट में जाएगा तो वो लेजर जो है वो माइनस में रेड कलर में आपको शो होता है। तो यहाँ देखिए टेन थाउजेंड ओपनिंग है, यानी कि डेबिट साइड में है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे डेबिट साइड में टेन थाउजेंड। इसी तरीके से सेकेंड एंट्री जो है वो कैश में हमने सेल किया है फोर थाउजेंड, तो कैश में भी यहाँ पे डेबिट साइड में आएगा क्योंकि कुछ अमाउंट जब आता है तो वो डेबिट साइड में आता है। इसी तरीके से क्रेडिट साइड में थर्ड वाली एंट्री हमने कैश में परचेस किया है, कैश में हमने परचेस किया है तो हम पेमेंट देंगे, इसलिए ये एंट्री कैश के साइड में आएगी। नेक्स्ट है paid by cheque to Kamlesh, तो यहाँ पे कमलेश को पे किया गया है चेक के थ्रू, तो ये हमारा क्रेडिट साइड में आ जाएगा क्योंकि हम यहाँ पे पे कर रहे हैं, चेक के थ्रू पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे बैंक में हम इस बैंक के कॉलम में जो अमाउंट है उसमें हम मेंशन कर देंगे क्योंकि हम चेक के थ्रू कर रहे हैं। नेक्स्ट है salary paid to Anil by cheque, तो नाइन्टी फाइव हंड्रेड हमने अनिल को चेक के थ्रू पेमेंट किया है, सैलरी दिया है, वो भी हमारा क्रेडिट साइड में आएगा क्योंकि हम यहाँ पे दे रहे हैं, तो क्रेडिट साइड में हम इसके, अ, जो सैलरी की है वो बुकिंग कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है पेड रेंट, पेड रवि को हमने रेंट पे किया है, तो जो हम पे करेंगे वो हमारा क्रेडिट साइड में शो करेंगे हम उसको, क्योंकि हम यहाँ से पैसे हमारे बिजनेस से जा रहे हैं, तो यहाँ पे हम दे रहे हैं, इसलिए हम क्रेडिट साइड में इसको रेंट को बुक कर लेंगे। नेक्स्ट है डिपॉजिट टू बैंक, तो यहाँ पे हम फाइव थाउजेंड जो है वो कैश डिपॉजिट कर रहे हैं बैंक में, तो ये दोनों साइड आएगा, कैश में क्रेडिट साइड भी आएगा एंड डेबिट साइड भी हमें यहाँ पे बुक कर लेना है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इस तरीके से आपको इस तरीके से लिखना है कैश बुक के अंडर में। उसके बाद नेक्स्ट है received a cheque from Prakash, तो हमने चेक रिसीव किया है, जब भी हम कुछ रिसीव करेंगे तो हम डेबिट साइड में उसको बुक करेंगे, तो डेबिट साइड में हम यहाँ पे कर देंगे। बैंक में हम कर रहे हैं इसलिए हम बैंक के कॉलम में उस अमाउंट को मेंशन करेंगे। अगर कैश में आप रिसीव करते तो कैश में करते, बट हम यहाँ पे बैंक में कर रहे हैं इसलिए हमने यहाँ पे बैंक में मेंशन किया हुआ है। उसके बाद देखिए रिसीव चेक, तो हम यहाँ पे चेक अगेन रिसीव कर रहे हैं, तो इसलिए अगेन हम यहाँ पे बैंक में उस चीज़ को मेंशन करेंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट जो है रिसीव अ चेक, तो जो भी आप रिसीव करेंगे वो आपको डेबिट साइड में मेंशन करना है। अगर आप कैश रिसीव कर रहे हैं तब भी आपको डेबिट साइड में मेंशन करना है, बैंक में रिसीव कर रहे हैं तब भी आप बैंक साइड में उसको मेंशन करेंगे। अगर आप पेमेंट कर रहे हैं, कैश में कर रहे हैं या फिर बैंक के थ्रू कर रहे हैं, तो आपको क्रेडिट साइड में उसको लिखना होता है। तो इस तरीके से हम कैश बुक में लिखेंगे। अब इसकी ट्रीटमेंट आप देखेंगे तो क्रेडिट एंड डेबिट साइड दोनों इक्वल आपको शो होगा। नीचे अमाउंट आप देखेंगे, मैं आपको शो कर रही हूँ, तो दोनों इक्वल होगा जैसे हमारे बैलेंस शीट में होता है। अब यहाँ पे इसके ट्रीटमेंट हमें अकाउंटिंग की जो ट्रीटमेंट है वो Tally Prime में हमें कैसे करनी है वो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने Tally Prime को ओपन कर दिया है और यहाँ पे मैं कैश का लेजर ओपन कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने कहा था कि कैश का जो लेजर है वो क्रेडिट साइड में नहीं होना चाहिए। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस टाइम जो कैश का लेजर है हमारा रेड में शो हो रहा है। रेड में तभी आपको शो होता है कैश का लेजर जब कैश माइनस में जाता है। तो कैश कभी भी माइनस में नहीं जाना चाहिए, यानी कि क्रेडिट साइड नहीं शो होना चाहिए, ऑलवेज डेबिट साइड में शो होना चाहिए, चाहे वो फिफ्टी पैसा या फिर एक रुपये ही क्यों ना हो। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। अगर आपका कैश माइनस में जाता है it means कि आपकी कुछ एंट्रीज रह गई हैं, तो उस एंट्री को आपको बैंक में जाके सारे बुक्स को चेक करना होता है। तो यहाँ पर मैं एंट्री ठीक कर लेती हूँ सो that मैं आपको इसकी एंट्रीज जो हैं, जो हमने अभी क्वेश्चंस देखे थे, मैंने जो मेंशन किए थे क्वेश्चंस एक्सेल सीट में, उन सारे एक्सेल सीट के क्वेश्चंस को हम यहाँ पे कैसे ट्रीटमेंट करेंगे Tally Prime में, कैसे एंट्रीज करेंगे, वन बाय वन मैं आपको शो करूँगी।
तो यहाँ सबसे पहले जो फर्स्ट एंट्री थी वो थी टेन थाउजेंड हमें डेबिट साइड में ओपनिंग जो है वो डालनी है। कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो कैश का लेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ से हम टेन थाउजेंड अमाउंट जो है वो डेबिट साइड में हमने ले लिया है। अब आप देखेंगे कैश का जो लेजर है वो टेन थाउजेंड डेबिट में शो हो रहा है। It means कि अब यहाँ पे हमने ओपनिंग ले लिया है। उसके बाद वन बाय वन सारी एंट्रीज मैं आपको शो करूँगी। तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस करेंगे आप, वाउचर ऐड हो जाएगा और राइट हैंड साइड से सेल्स वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए। एफ टू प्रेस करके आपको डेट को चेंज कर लेना है। कैश में हमने यहाँ पे सेल किया है, इसीलिए हम कैश का लेजर सेलेक्ट करेंगे और जो भी प्रोडक्ट आप सेल करेंगे उसके ऊपर टैक्स रेट अप्लाई कर लीजिएगा। मैं यहाँ जस्ट आपको बुकिंग करके दिखा रही हूँ, तो यहाँ पे मैं टैक्स रेट जो है वो अप्लाई नहीं करूँगी। तो हमने यहाँ पे कैश में सेल किया है फोर थाउजेंड रुपीज़ का, तो फोर थाउजेंड हम यहाँ पे कैश में हमने सेल की बुकिंग कर ली है। तो यहाँ पे अब आप देखेंगे पहले कैश का जो हमने ओपनिंग लिया था टेन थाउजेंड था, अब उसमें फोर थाउजेंड जो है वो प्लस हो जाएगा, यानी कि फोर्टीन थाउजेंड अब आप देख सकते हैं आपको बैलेंस शो हो रहा है। अब थर्ड एंट्री देख लेते हैं जिसमें कि हमने कैश में परचेस किया है थ्री थाउजेंड रुपीज़ का। तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस करेंगे और राइट हैंड साइड से आपको परचेस वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। एफ टू प्रेस करके डेट चेंज कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पे सप्लायर्स का इनवॉइस नंबर, कैश में हम परचेस कर रहे हैं इसलिए हम कैश का लेजर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो भी प्रोडक्ट, स्टॉक आइटम, इन्वेंट्री आप परचेस कर रहे हैं वो कर लीजिए। यहाँ पे मैं टैक्स नहीं अप्लाई कर रही हूँ, जस्ट बुकिंग कर रही हूँ। तो हम यहाँ पे टू थाउजेंड की हमने बुकिंग कर ली है। अब आप देख सकते हैं कैश में हमने परचेस किया है, कैश में पेमेंट हो गया है। पहले फोर्टीन थाउजेंड था, अब ट्वेल्व थाउजेंड हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री है पेड चेक बाय कमलेश। तो यहाँ पे हमने कमलेश को चेक दिया है, तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस करेंगे और राइट हैंड साइड से हम पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे। ऑल्ट सी प्रेस करके हम यहाँ पे कमलेश का लेजर अंडर सन्ड्री क्रेडिटर्स, क्योंकि हम इनको पेमेंट कर रहे हैं, इट मीन्स हमने इनसे परचेस किया है, इसीलिए इनका लेजर सन्ड्री क्रेडिटर्स के अंडर में हम क्रिएट करेंगे। अब जो हम पेमेंट करेंगे, हमने इनको पेमेंट दिया है थ्री थाउजेंड का और बाय चेक दिया है, तो हम अपने बैंक को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, क्रेडिट कर लेंगे। इंस्ट्रूमेंट नंबर में जो भी आप चेक नंबर है वो फिल कर सकते हैं, नरेशन में भी फिल कर सकते हैं और इस एंट्री को सेव कर लीजिए। नेक्स्ट एंट्री है salary paid to Anil by cheque. तो अनिल के थ्रू, चेक के थ्रू हमने अनिल को सैलरी दिया है, तो ऑल्ट ए प्रेस करेंगे, पेमेंट वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे, एफ टू प्रेस करके डेट चेंज कर लीजिए। यहीं से आपको ऑल्ट सी प्रेस करना है और सैलरी का जो अकाउंट है कैसे क्रिएट करना है वो देख लीजिए। जो ग्रुप है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होगा, जीएसटी इसके ऊपर नॉट एप्लीकेबल होगा।
जो सैलरी का अमाउंट था तो जो भी अमाउंट है हम डेबिट कर लेंगे नाइन्टी फाइव हंड्रेड और उसके बाद चेक के थ्रू कर रहे हैं तो हम अपने बैंक को सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट नंबर है, चेक नंबर है, वो फिल कर लीजिए, नरेशन भी फिल कर लीजिए और इस एंट्री को सेव कर लीजिए। नेक्स्ट एंट्री हम देख लेते हैं, पेड टू रवि। तो यहाँ पे हमने रवि को कैश में पे किया है, तो इट मीन्स कि हमने इनसे परचेस किया होगा तभी हम इनको पे कर रहे हैं। तो ऑल्ट सी प्रेस करके यहीं से रवि का लेजर अंडर सन्ड्री क्रेडिटर्स और यहाँ पे डेबिट हो जाएंगे रवि, और यहाँ पे कैश के थ्रू कर रहे हैं हम तो कैश यहाँ पे हो जाएगा क्रेडिट। अब यहाँ आप देखेंगे तो कैश हमारे पास ट्वेंटी टू हंड्रेड बचा हुआ है। नेक्स्ट है डिपॉजिट टू बैंक, तो यहाँ पे हमने डिपॉजिट किया है बैंक में, तो इसकी भी एंट्री कर लेते हैं। डिपॉजिट एंट्री हम करते हैं कॉन्ट्रा वाउचर में, तो Tally Prime में हम जाएंगे और ऑल्ट ए प्रेस करेंगे, राइट हैंड साइड से आपको कॉन्ट्रा वाउचर सेलेक्ट कर लेना है, एफ टू प्रेस करके हम डेट को चेंज कर लेंगे और यहाँ पे हम कैश डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश हो जाएगा क्रेडिट, बैंक हो जाएगा डेबिट। तो यहाँ पे हम इस तरीके से जो अमाउंट है वो फिल कर लेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं बैंक आपको माइनस में शो हो रहा है, इट मीन्स कि कोई एंट्री रह गई होगी, इसीलिए ये बैंक माइनस में शो हो रहा है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो एंट्री है, हमने यहाँ पे रिसीव चेक फ्रॉम रमेश, तो यहाँ पे हम चेक रिसीव कर रहे हैं तो इसकी एंट्री हम रिसिप्ट वाउचर में करेंगे। ऑल्ट ए प्रेस करके रिसिप्ट वाउचर को सेलेक्ट करना है, ऑल्ट सी प्रेस करेंगे हम और यहाँ पे हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं प्रकाश अंडर सन्ड्री डेटर्स, क्योंकि हम यहाँ पे रिसीव कर रहे हैं इट मीन्स हम इनको सेल किए होंगे। और यहाँ पे जो अमाउंट है, जो भी अमाउंट है वो हो जाएगा क्रेडिट, और कैश में रिसीव कर रहे हैं तो कैश हो जाएगा डेबिट, अगर बैंक में रिसीव कर रहे हैं तो बैंक हो जाएगा डेबिट। इस तरीके से नरेशन में भी आप मार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट एंट्री है रेंट हमने पे किया है, तो रेंट हम पे कर रहे हैं तो पेमेंट वाउचर में इसकी एंट्री होगी। ऑल्ट ए प्रेस करेंगे, राइट हैंड साइड से पेमेंट वाउचर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको एफ टू प्रेस करके डेट को चेंज कर लेना है। यहाँ देखिए रेंट एक्सपेंसेस का लेजर हमने अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पे अगर आप कैश से कर रहे हैं तो कैश और बैंक से कर रहे हैं तो बैंक हो जाएगा क्रेडिट। इस तरीके से रिसीव चेक, हमने चेक रिसीव किया है प्रकाश से, तो अगेन इसकी एंट्री रिसिप्ट वाउचर में होगी क्योंकि हम रिसीव कर रहे हैं। और यहाँ पे प्रकाश जो है वो हो जाएंगे क्रेडिट, और कितना अमाउंट था वो चलिए देख लेते हैं। तो अमाउंट है।
जो भी अमाउंट है वो अमाउंट हम कर देंगे यहाँ पे क्रेडिट, और हम अपने बैंक में रिसीव कर रहे हैं तो बैंक को हम कर देंगे डेबिट। इस तरीके से इस एंट्री को आपको कर लेना है। तो वन बाय वन मैं सारी एंट्रीज आपको बता रही हूँ। इस तरीके से वन बाय वन आपको सारी एंट्रीज को कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसको क्रेडिट कर देंगे और बैंक को कर देंगे हम डेबिट, और इस एंट्री को कर दीजिए सेव। उसके बाद जो नेक्स्ट एंट्री है उसको कैसे करना है, तो नेक्स्ट एंट्री में है रिसीव फ्रॉम, तो हम रिसीव कर रहे हैं। जब भी आप रिसीव करते हैं तो उसकी एंट्री आपको रिसिप्ट वाउचर में करनी होती है। तो रिसिप्ट वाउचर को सेलेक्ट कर लीजिए। लेजर क्रिएट नहीं है तो ऑल्ट सी प्रेस करके हम गुप्ता का लेजर यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। रिसीव कर रहे हैं, it means हमने सेल किया होगा, तो सन्ड्री डेटर्स के अंडर में हम इसको क्रिएट करेंगे। जो भी अमाउंट है अमाउंट को कर लीजिए क्रेडिट और बैंक को हम कर लेंगे डेबिट। तो इस तरीके से इसकी एंट्री आपको कर लेनी है। और जो लास्ट वाली है वो भी है रिसीव हमने चेक किया है थ्री थाउजेंड का, तो यहाँ पे अगेन हम रिसिप्ट वाउचर में इसकी एंट्री करेंगे, जिससे रिसीव करेंगे वो क्रेडिट हो जाएगा और हमारा बैंक हो जाएगा डेबिट। तो ऑल्ट सी प्रेस करके हम रवि का ledger under sundry debtors create कर लेंगे। थ्री थाउजेंड से रवि जो है वो क्रेडिट हो जाएंगे, बैंक हमारा हो जाएगा डेबिट। तो इस तरीके से हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे आपको कैश बुक बनाना है, उसके बाद सारी एंट्रीज आपको कैसे करनी है Tally Prime में। Thank you and keep watching my videos.